अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से जो बहुत मेहरबान नहायत रहम वाला है। आज हम आपके साथ सेवइयों की रेसिपी शेयर करेंगे। किस तरीके से हम मार्केट से sewaiyan लाते हैं तो उसको भूनना कैसे होता है, उसको बनाना कैसे होता है, स्टेप बाय स्टेप सभी कुछ शेयर करेंगे। तो आपने वीडियो को ध्यान से देखना है। बहुत ही छोटी सी वीडियो के अंदर हमने सभी कुछ समेटने की कोशिश की है। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए हमने कच्ची sewaiyan ली हुई हैं और एक बड़े से बर्तन को रख के हमने हल्का सा गर्म किया है। बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म बर्तन में अगर हम सेवइयों को डालेंगे तो sewaiyan फ़ौरन से जलने लगेंगी, इसलिए थोड़ा सा ठंडा बर्तन रहेगा तभी हमने सेवइयों को डाल के चलाना शुरू कर देना है। और मुस्तकिल हम इसे हिलाते हुए और चलाते हुए ही बनाएंगे, वरना sewaiyan जल जाती हैं। तो आपने किसी चीज़ की मदद से इस तरीके से देगची को पकड़ लेना है और थोड़ा सा इस तरीके से तिरछे करेंगे तो आपको बहुत ही जल्दी जल्दी से चलाने में आसानी हो जाएगी। और इसी तरीके से मुसलसल चलाते हुए आपने पाँच से छः मिनट तक इनको भून लेना है। आँच को थोड़ा सा हाई ही रखेंगे, ज़्यादा लो नहीं करेंगे वरना टाइम लगेगा भुनने में। और मुस्तकिल जब हम चलाएंगे तो सब तरफ से भुनेंगी sewaiyan. बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखिएगा, मीडियम टू हाई करके आपने भून लेना है। और पाँच से छः मिनट में देखिए अच्छा सा कलर भी आ जाएगा और अच्छे से भून भी जाएंगी sewaiyan. तो फिर उसके बाद हमने आँच को बंद कर देना है। आँच को बंद करने के बाद हम निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ प्यारा गोल्डन सा कलर आ चुका है। तो इस तरीके का कलर जब आ जाएगा तो आँच को हम बंद कर देंगे। सेवइयों को निकाल के फिर इसी बर्तन में हमने दूसरा बैच डाल के इसी तरीके से भून लेना है। सभी सेवइयों को इसी तरीके से हम भून लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने एक बर्तन में इस तरीके से फैला दिया। थोड़ा सा ठंडी हो जाएंगे तो फिर हम इन्हें छान लेंगे। अच्छे से छान के फिर हमने जो मोटे मोटे से इसके हिस्से हैं उसको हमने निकाल देना है। तो देखिए इस तरीके से सभी सेवइयों को हम छान लेंगे। छान के हम एक बार इस तरीके से ज़्यादा सी भून के रख लेते हैं, छान के फिर हम रख लेते हैं। तो फिर जब हम चाहें इन्हें बना सकते हैं, फिर जल्दी ये ख़राब नहीं होती हैं। तो देखिए यहाँ छानने के बाद कुछ इस तरीके का निकला है, इसे हम हटा देंगे और sewaiyan हमारी तैयार हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलिए अब हम sewaiyan बनाने की तैयारी करते हैं। यहाँ पे एक पैन हमने लिया है और इसमें हम देसी घी डाल रहे हैं। ड्राई फ्रूट को सबसे पहले हम तैयार करके साइड पे रख लेंगे, फिर उसके बाद हम और काम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने मखाना एक बाउल लेके उसको हमने पहले ही फ्राई करके देसी घी में और इस तरीके से हमने मिक्सी में क्रश करके रख दिया है। और यहाँ पे देखिए नारियल को हमने कद्दूकस करके ले लिया है, एक बड़े प्याले से इसको भी हमने लिया है। और यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट है, काजू, बादाम, पिस्ता और चिरौंजी वगैरह है। चिरौंजी वैसे ही हमने रखी हुई और बाकी सभी चीज़ों को हमने कट कर लिया है और सभी चीज़ों को हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए घी में हमने अपनी सभी ड्राई फ्रूट को डाल दिया है। नारियल को छोड़ के इसको अभी हम नहीं डालेंगे। ज़्यादा देर तक हम नारियल को फ्राई करते हैं तो नारियल का कलर चेंज हो जाता है, जो कि सेवई में या किसी भी मीठे में ज़्यादा अच्छा नहीं लगता। तो यहाँ पे आंच को हमने बहुत ही लो रख के बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी इन्हें कर लेना है। और जब अच्छे से क्रिस्पी हो जाएं तो बिल्कुल एंड में हमने नारियल को मिला के बस थोड़ी देर तक चला के आँच को बंद करना है। नारियल का कलर चेंज नहीं होना है, बस थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए इतनी देर तक हमने इनको फ्राई कर लेना है।
तो यहाँ पे देखिए आँच को हमने बंद कर दिया है, पैन को हमने खाली कर दिया है और फिर उसी पैन में हमने फिर से देसी घी थोड़ा सा डाला है और इसमें अब हम अपनी सेवैयों को फ्राई करेंगे। एक बार sewaiyan ड्राई रोस्ट की जाती हैं और एक बार फिर इस तरीके से घी में थोड़ा सा फ्राई की जाती हैं, तो फिर उसके बाद ही बनाई जाती हैं। तो यहाँ पे हमने 250 ग्राम sewaiyan ली हुई हैं और इसी के हिसाब से हम सभी चीज़ें आपके साथ शेयर कर रहे हैं। और अगर जब आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाएंगे तो इसी हिसाब से सभी चीज़ों को एडजस्ट कर लीजिएगा। ड्राई फ्रूट मेवा मसाला आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, उसमें कोई मसला नहीं है। जितना जिसको डालना होता है उस हिसाब से डाल लें। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से हमने चलाते हुए इसको भून लिया है। भून के हम इन्हें साइड पे रखेंगे। हमारी तैयारियाँ इधर मुकम्मल हो चुकी हैं और चलिए अब हम शीरा भी बना लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे देखिए दूध हमने लिया हुआ है सवा किलो, एक किलो और एक पाव हमने लिया हुआ है, क्योंकि ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी हमने थोड़ा ज़्यादा रखी हुई है। अगर आप ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी को थोड़ा कम रखें तो फिर एक किलो शक्कर और एक किलो दूध आपका रहेगा। यानी कि एक किलो अगर हम sewaiyan बनाते हैं तो चार किलो चीनी और चार किलो दूध सही रहता है। और अगर ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी भी ज़्यादा करते हैं तो उस हिसाब से थोड़ा सा दूध और थोड़ी सी शक्कर को हम बढ़ा लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक किलो एक पाव दूध लिया हुआ है और एक किलो एक पाव शक्कर ली हुई है। दोनों चीज़ों को अच्छे से मैं यहाँ पे पका लूँगी। तो यहाँ पे दूध मेरा इसलिए फट रहा है कि सुबह से दूध आया हुआ था, मैंने उबाला नहीं था। मुझे पता था कि sewaiyan मुझे बनानी है, इसलिए अगर आप उसी वक्त बनाएं तो भी कोई मसला नहीं है। sewaiyan जब आप डालते हैं तो दूध बहुत ही बारीक बारीक सा खोया बन जाता है। और यहाँ पे जब हम बनाएंगे इस तरीके से तो थोड़ा मोटा मोटा सा खोया बनेगा। तो आपको जो पसंद हो उस, उस तरीके से बनाएं। तो बहुत लोगों को इस तरीके से फाड़ के ही बनाना पसंद होता है। तो इस तरीके से अगर आपने दूध ज़्यादा पहले से नहीं रखा है तो चंद दाने आप मिर्च के उसके अंदर शामिल कर सकते हैं, उससे दूध आपका फट जाएगा। और यहाँ पे देखिए जो ड्राई फ्रूट थे हमने इसमें शामिल कर दिया है। अच्छे से उबाल आ गया, अच्छे से पकने लगा है। हमने छः से सात मिनट तक अच्छे से पकाने के बाद इसमें ड्राई फ्रूट ऐड कर दिया है। ड्राई फ्रूट ऐड करने के बाद इसमें हम सेवइयों को ऐड कर देंगे। थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए हमने ड्राई फ्रूट को बचाया है, बाकी सब इसमें शामिल कर दिया है। तो यहाँ पे देखिए सेवइयों को हमने शामिल कर देना है और शामिल करने के बाद हम इसको आंच को तेज़ ही रखेंगे और अच्छे से दो से तीन उबाल आने देंगे। अच्छे से sewaiyan हमारी पक जाएं, अच्छे से सेट हो जाएं तो हमने इसको अच्छे से पका लेना है। और इसी के साथ ही अभी हमने इसमें कुछ भी चीज़ खुशबू के लिए नहीं शामिल की है, तो कुछ चीज़ें खुशबू के लिए शामिल कर लेते हैं, जिसमें कि इलायची का पाउडर है। यहाँ पे देखिए एक चम्मच भर के मैंने इलायची का पाउडर शामिल किया है और उसके बाद हम केवड़ा वाटर इसमें शामिल करेंगे आंच को बंद करने से पहले। और देखिए कितनी जल्दी से कितनी फटाफट से तैयार हो जाती हैं। सिर्फ नाम सोचने से ही सभी चीज़ें मुश्किल लगती हैं और बिल्कुल बनाना इतना आसान होता है। आपने हमारी रेसिपी को फॉलो करना है, इंशाअल्लाह ताला आप एकदम एक्सपर्ट हो जाएंगे। और आप कुछ भी बना लें ईद के मौके पे या बकरा ईद के मौके पे, जब तक Riwayati sewaiyan ना बने तो फिर ईद का मज़ा अधूरा ही रहता है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें।
कमेंट करके अपनी राय का इजहार भी ज़रूर करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, कम अज़ कम एक फ़र्द को शेयर ज़रूर कर दें। चैनल पर अगर नए हैं या अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे मेरी दिल से दरख्वास्त है कि अपने इस channel easy recipe by Shabina को सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलें। साथ में लगा हुआ बेल का आइकान भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अल्लाह ताला आप लोगों का हामी नासिर हो, आप लोगों के रिस्क में ज़िंदगियों में बरकत अता फरमाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।